कैल्शियम एक ऐसा मिनरल है जो हमारी हड्डियों और हमारे दांतों को मजबूती देने का काम करता है। 99% कैल्शियम हमारी हड्डियों और हमारे दांतों में ही पाया जाता है। इसके अलावा जो 1% कैल्शियम होता है ये हमारे शरीर की अलग-अलग गतिविधियों के लिए ज़रूरी होता है। सबसे पहले बात करेंगे कैल्शियम की कमी के लक्षणों की, यानी कि आपको कैसे पता चलेगा कि आपके शरीर में कैल्शियम की कमी है। कैल्शियम की कमी से दिखने वाले लक्षणों में सबसे पहला लक्षण आता है आपके जोड़ों में दर्द होना, आपकी मांसपेशियों में दर्द होना, मांसपेशियों में ऐंठन बने रहना। कई बार होता है कि बिना किसी वजह से भी हमारे पूरे शरीर में दर्द होता रहता है, तो ये एक कैल्शियम की कमी का लक्षण हो सकता है। इसके अलावा दांतों में दर्द होना, नाखूनों का कमजोर होना, कई बार कमजोर होकर नाखून खुद से खुद झड़ते रहते हैं, बालों का बहुत ज़्यादा झड़ना, स्किन का ड्राई होना, ये सारे लक्षण कैल्शियम की कमी की वजह से हो सकते हैं। अब दूसरा इंपॉर्टेंट सवाल आता है कि हमें पता कैसे चलेगा कि हमारे अंदर कैल्शियम की कमी है। देखिए, पहली चीज़ तो अगर आपको ये सारे लक्षण हैं तो आपको एक ब्लड टेस्ट कराना होगा, जिससे आपको पता चलेगा कि आपका जो बॉडी में कैल्शियम का लेवल है वो कितना है। अगर वो आपकी नॉर्मल रेंज में है तो ठीक है, अगर आपकी नॉर्मल रेंज से कम कैल्शियम का लेवल है दैट्स मीन आपके अंदर कैल्शियम की डेफिशिएंसी है। तो अब बात करेंगे उन फूड आइटम्स की जिनको अपने खाने में ऐड करके आप अपनी कैल्शियम की कमी को पूरा कर सकते हैं। और इसके बाद हम जानेंगे कि ये जो कैल्शियम की कमी होती है ये क्यों होती है, इसके क्या-क्या बेसिक कारण होते हैं। तो देखिए, अगर आपके अंदर कैल्शियम की कमी है तो सबसे पहले आपको अपने खाने में डेयरी प्रोडक्ट्स का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करना चाहिए, जैसे कि आपका दूध, दही, पनीर, मक्खन, ये जो चीज़ें हैं ये कैल्शियम में काफ़ी रिच होती हैं। एक गिलास दूध में लगभग 300 ग्राम कैल्शियम होता है, जो आपकी डेली की रिक्वायरमेंट को पूरा करने के लिए बहुत ज़रूरी है। बड़ों के साथ साथ बच्चों के लिए भी कैल्शियम बहुत ज़रूरी है। बच्चों को डेली एक दिन में कम से कम एक गिलास दूध ज़रूर दें। अगर आप नॉन वेजिटेरियन हैं तो आपको सी फूड का इस्तेमाल ज़रूर करना चाहिए। सी फूड में सैलमन, टूना, मैकरेल, ये सब जो होते हैं कैल्शियम में काफ़ी ज़्यादा रिच होते हैं, तो इसका इस्तेमाल करके आप अपनी कैल्शियम की कमी को पूरा कर सकते हैं। इसके अलावा हरी पत्तेदार सब्जियां और फल, ये भी आपकी कैल्शियम की कमी को पूरा करने के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होते हैं। ब्रोकली, पालक, सोयाबीन, ये सब कैल्शियम के बहुत अच्छे सोर्स हैं, तो डेली आप इनको बदल बदल के अपनी डाइट में शामिल कीजिए, जिससे आपके अंदर कैल्शियम की डेफिशिएंसी नहीं होगी। और अगर ऑलरेडी आपको कैल्शियम की कमी हो चुकी है तो वो आपकी बहुत जल्दी रिकवर हो जाएगी। फलों में केला, मौसम्बी, संतरा, ये कैल्शियम के बहुत अच्छे सोर्स हैं, इनको अपनी डाइट में आप शामिल कर सकते हैं। इन सब चीज़ों के अलावा नट्स और सीड्स का इस्तेमाल भी आपको ज़रूर करना चाहिए। सीड्स बहुत अच्छे सोर्स होते हैं कैल्शियम का। एक चम्मच तिल में लगभग 88 मिलीग्राम कैल्शियम होता है, जो आपकी डेली रिक्वायरमेंट को पूरा करने के लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियरी होता है। इसके अलावा अखरोट, बादाम, तरबूजे के बीज, खरबूजे के बीज, फ्लैक्स सीड यानी कि अलसी के बीज, ये सब भी कैल्शियम के बहुत अच्छे सोर्स हैं। इनको भी आप अपनी डेली डाइट में ज़रूर शामिल कीजिए। इनको आप रॉ भी ले सकते हैं, यानी कि आप एक चम्मच तिल का इस्तेमाल जो है डायरेक्ट खा के भी कर सकते हैं, या फिर आप उसको लड्डुओं में ले सकते हैं, या तड़के में आप इस्तेमाल कर सकते हैं, या दही में डाल के आप ले सकते हैं। तो यानी किसी भी तरीके से आप नट्स और सीड का इस्तेमाल अपनी डाइट में करेंगे तो ये भी आपकी कैल्शियम की डेफिशिएंसी को पूरा करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा। तो ये तो बात हो गई खाने की उन चीज़ों के बारे में जो आपकी कैल्शियम की कमी को पूरा करते हैं। अगर आपके अंदर कैल्शियम का डेफिशिएंसी ज़्यादा है तो आप कैल्शियम की पूर्ति के लिए कैल्शियम की टैबलेट्स आते हैं वो ले सकते हैं, या फिर कैल्शियम के जो सिरप आते हैं उसका इस्तेमाल भी आप कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि कैल्शियम की कमी क्यों होती है। कैल्शियम की कमी होने के बहुत सारे कारण हो सकते हैं, जिसमें सबसे पहला और बेसिक कारण होता है आपके आहार में यानी कि आपकी डाइट में कैल्शियम रिच चीज़ों का इस्तेमाल ना करना। अगर आप अपनी डाइट में दूध, दही, पनीर, सोयाबीन इन बेसिक चीज़ों का इस्तेमाल नहीं करते हैं तो आपके अंदर कैल्शियम की कमी हो सकती है। दूसरा इसका कारण हो सकता है डाइजेशन रिलेटेड इशूज, यानी कि आप चीज़ें खा तो रहे हैं लेकिन वो आपका पूरी तरीके से हजम नहीं हो रही हैं, यानी कि जो भी चीज़ें आप खा रहे हैं आपकी बॉडी उसमें से कैल्शियम को पूरी तरीके से एब्जॉर्ब नहीं अगर करेगी तब भी आपके अंदर कैल्शियम की कमी हो सकती है। इसके अलावा बहुत सारी ऐसी दवाइयाँ होती हैं जो आपके हार्मोन्स को इम्बैलेंस करती हैं और आपके डाइजेशन को इफेक्ट करती हैं, जिसकी वजह से भी आपकी बॉडी खाने के मिनरल्स को पूरी तरीके से एब्जॉर्ब नहीं करती है, कैल्शियम या अदर मिनरल्स की कमी शरीर में होने लग जाती है। तो ये बेसिक से कारण है जिसकी वजह से आपको कैल्शियम डेफिशिएंसी हो सकती है। इस, इसके अलावा कैल्शियम को एब्जॉर्ब करने के लिए शरीर में विटामिन डी का होना भी बहुत ज़रूरी है। विटामिन डी हमें नेचुरली सनरेज से मिलता है। अगर आपके अंदर विटामिन डी की कमी होगी तब भी आपके शरीर में कैल्शियम का एब्जॉर्प्शन सही तरीके से नहीं होगा और आपको कैल्शियम की डेफिशिएंसी हो सकती है। सो फ्रेंड्स, इन सारी चीज़ों का आप ध्यान रखिए कि आपको अपनी डाइट में क्या शामिल करना है, किस वजह से आपको कमी हो रही है, इस तरीके से आप इस कमी को पूरा कर सकते हैं। आई होप कि इस टॉपिक से रिगार्डिंग आपके सारे डाउट क्लियर हो गए होंगे। अगर अभी भी आपका कोई भी सवाल है तो कमेंट सेक्शन में लिख के पूछ सकते हैं। अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए, फिट रहिए। Thank you.